कप गेहूँ के आटे से बनने वाला बहुत ही हेल्दी और सॉफ्ट सा नाश्ता। इस नाश्ते को बनाने के लिए ना बेकिंग पाउडर, ना इनो और ना ही दही का इस्तेमाल करेंगे, फिर भी नाश्ता बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बन करके तैयार होगा। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आएगी, आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को छोटा सा लाइक जरूर से कर दीजिएगा।
जैसा कि आज का नाश्ता हम बनाने वाले हैं गेहूँ के आटे से, तो एक मिक्सिंग बाउल में मैं यहाँ पे ले रही हूँ एक।
कप गेहूँ का आटा, जिससे घर में हम रोज़ रोटी बनाते हैं। तो गेहूँ का आटा हम बाउल में डाल देंगे। इसी के साथ हम इसमें डालेंगे सूजी। सूजी डालने से नाश्ता सॉफ्ट भी बनता है और क्रिस्पी भी बन करके तैयार होता है। तो मैं इसमें डालूंगी दो चम्मच सूजी। आप बारीक मोटा किसी भी क्वालिटी के सूजी से नाश्ते को बना सकते हैं। इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे आधा छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, यानी कि ब्लैक पेपर। आप चाहें तो काली मिर्च को कूट के भी डाल सकते हैं। आधा छोटा चम्मच डाल देंगे भुना हुआ जीरा पाउडर। आधा छोटा चम्मच मैं यहाँ पर डाल रही हूँ धनिया का पाउडर। इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे एक चौथाई टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर। बच्चों के लिए बना रहे हैं तो तीखे की क्वांटिटी अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर लें। नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार। आप चाहें तो इसमें गरम मसाला का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दो चम्मच तेल डालेंगे। तेल डालने से नाश्ता सॉफ्ट बनेगा और खाने में भी बहुत देर तक ये नाश्ता मुलायम बना रहेगा। तो चलिए इसी तरीके से तेल डालने के बाद अच्छे तरीके से हाथों की मदद से इन्हें मिक्स कर ले ताकि आटा के साथ तेल अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए। तो हाथों से ही अच्छे तरीके से इसे मिक्स कीजिएगा। जिस तरीके से हम आटा में मोइन लगाते हैं ना, सेम उसी तरीके से इस तरीके से हाथों से रगड़ते हुए इन्हें हम मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसमें हम पानी का इस्तेमाल करेंगे। तो एक कप गेहूँ का आटा के लिए हम यहाँ पे डेढ़ कप पानी का इस्तेमाल करेंगे। तो एक ही बार में आप ज़्यादा पानी ना डालें, थोड़ा थोड़ा सा पानी डालें और इसको अच्छे तरीके से मिक्स करें। थोड़ा थोड़ा सा पानी डालिएगा तो इस मतलब जो हम घोल बना रहे हैं उसमें बिल्कुल भी लम्स या गुठली नहीं बनेगी। तो इस तरीके से मिक्स कर लेंगे। और देखिए मैं यहाँ पे हल्दी का पाउडर डालना भूल गई थी, तो मैं यहाँ पे एक चौथाई टीस्पून हल्दी का पाउडर डाल रही हूँ। आप पहले ही हल्दी का पाउडर डाल लें और इसको अच्छे तरीके से हम मिक्स करेंगे, यानी कि इसमें एक भी लम्स या गुठली नहीं होनी चाहिए, इस बात का आप ध्यान रखें और इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लें। और देखिए मैं इसे अच्छे तरीके से एकदम मिक्स कर ली हूँ। मिक्स करने के बाद अब इसे ढक करके हम छोड़ेंगे दस मिनट के लिए, ताकि सूजी इस्तेमाल किए हुए हैं और सूजी अच्छे तरीके से फूल जाए। इसके लिए इसे आप ढक करके छोड़ दें दस मिनट के लिए। सभी सब्जियों को हम चॉप करने वाले हैं, इसके लिए मैं यहाँ पे चॉपर का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो चॉपर में सबसे पहले सारी सब्जियों को छोटे छोटे टुकड़ों में काट करके डालेंगे। अगर मेरे जैसा आपका छोटा सा चॉपर है तो दो बार में आप इस तरीके से सब्जी को डाल करके चॉप कर लें। जैसे कि एक बार में मैं यहाँ पे पत्ता गोभी और शिमला मिर्च को चॉप करूँगी और दूसरी बार में सारी सब्जियों को चॉप करके तैयार कर लूँगी। तो इस तरीके से एक बार में मोटे मोटे टुकड़ों में काट करके ढक्कन को बंद करेंगे और चॉप कर लेंगे और इसे अलग बर्तन में निकाल लें। और इसी के साथ इसमें डालेंगे गाजर, प्याज, अदरक का टुकड़ा, लहसुन की कलियाँ और हरी मिर्च। और इसी तरीके से करते हुए हम यहाँ पे सारी सब्जियों को अच्छे तरीके से चॉप कर लेंगे। तो अगर आपके पास चॉपर नहीं है तो सारी सब्जियों को मिक्सर के जार में डाल करके पल्स मोड में करते हुए सारी सब्जियों को आप हल्का सा दरदरा क्रश कर सकते हैं। तो देखिए मैं यहाँ पे सारी सब्जियों को क्रश कर ली हूँ। पाँच मिनट के बाद सूजी अच्छे तरीके से फूल गया है। तो अब इसमें हम सारी सब्जियों को डाल देंगे जो हमने चॉप करके रखा हुआ था। सारी सब्जियों को डालने के बाद इसके बाद हम इसमें कुछ भी इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो सभी सब्जियों को डालने के बाद आप इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लें। अगर घर में बच्चे सब्जी खाना पसंद नहीं करते हैं तो इस तरीके से आप बच्चे के हिसाब से सारी सब्जियों को इस्तेमाल कर सकते हैं। सारी सब्जियों को महीन महीन चॉप करके बहुत ही हेल्दी सा नाश्ता बना करके बच्चों को दे सकते हैं। बच्चों को पता भी नहीं चलेगा कि आप इसमें कौन कौन सी सब्जी का इस्तेमाल किए हुए हैं।
अच्छे तरीके से मैं इन्हें मिक्स कर ली हूँ और देखिए इतना गाढ़ा सा बैटर बना करके तैयार कीजिएगा। बैटर बन चुका है, चलिए अब गैस की तरफ चलते हैं। आज मैं इस नाश्ते को छोटे से पैन में बनाने वाली हूँ। अगर आपके पास ऐसा छोटा सा पैन नहीं है तो तवे पर भी आप इस नाश्ते को चीले के टाइप में बना करके तैयार कर सकते हैं। तो सबसे पहले पैन में हम डालेंगे थोड़ा सा तेल, यानी कि आधा छोटा चम्मच तेल को डालने के बाद अच्छे तरीके से तेल को फैला ले और गैस का फ्लेम हम एकदम लो रखेंगे। लो फ्लेम पे इस नाश्ते को बना करके आप तैयार कीजिएगा, क्योंकि गेहूँ का आटा इस्तेमाल किए हुए हैं और सारी सब्जियां कच्ची है, इसे पकने में थोड़ा सा समय ज़्यादा लगेगा। तो गैस का फ्लेम लो रखते हुए इस नाश्ते को पकाएंगे। तेल डालने के बाद एक छोटा या फिर डेढ़ छोटा करछी आप इसमें बैटर को डाल दें और बैटर डालने के बाद थोड़ा सा फैला देंगे। फैलाने के बाद इसे ढक करके एक साइड पकाएंगे कम से कम दो से तीन मिनट के लिए। याद रहे कि गैस का फ्लेम एकदम लो रखते हुए आप इस नाश्ते को पकाएं। दो मिनट के बाद देख पा रहे होंगे ऊपर से ये बिल्कुल सूख चुका है, लेकिन ऊपर से हम तेल का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करेंगे। कम तेल में ही इस नाश्ते को आप बना करके तैयार कीजिएगा। एक साइड पकने के बाद इसके साइड को आप चेंज कर दें। चेंज करने के बाद फिर से ढक करके पकाएंगे एक से दो मिनट के लिए। तो आप देख पा रहे होंगे कितना ज़्यादा आसान है इस नाश्ते को बनाना। और इस तरीके से एक साइड पकाने के बाद फिर से हम इसको ढक करके पका लिए हैं दोनों साइड से। और देखिए कम तेल में कितना अच्छा सा नाश्ता बन करके तैयार हो गया है। तो सुबह की भागदौड़ में बहुत कम समय होता है नाश्ते को बनाने के लिए, तो आप इस नाश्ते को बहुत ही फटाफट से बना सकते हैं। सुबह में नाश्ता बनाना चाहते हैं इस टाइप का, तो रात में ही आप सारी सब्जियों को चॉप करके फ्रिज में रख दें और फटाफट से आप इस नाश्ते को बना करके पाँच मिनट में तैयार कर सकते हैं। और देखिए इसी तरीके से मैं यहाँ एक नाश्ता बना करके तैयार कर ली हूँ और देख पा रहे होंगे मैं यहाँ पे चार नाश्ते को बना करके तैयार कर ली हूँ। एक कप गेहूं के आटे से आप करीबन चार से पाँच छोटे साइज के नाश्ते को बना करके तैयार कर सकते हैं। तो रेसिपी बन चुकी है। तो अगर मेरी आज की रेसिपी आप लोग को पसंद आई हो, आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को बस छोटा सा लाइक कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। कमेंट करके जरूर बताइए कि मेरी आज की रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी। तो इस नाश्ते को आप बच्चों को टिफिन दे सकते हैं, सभी को यह नाश्ता बहुत पसंद आएगा।